अगले कॉलर हमार साथ जुड़े हैं कानपूर से विवेक जी स्वागत है आपका बोलिए यह खाना नहीं लगता है शरी में खाना तो खुब खाते हैं पर सरी में रखता है दुबला पत्ला शरीर है काफी एज क्या है आपकी एज है सत्रा साल सत्रा साल में देखो अगर एक्टिव हैं आप तो वेट की दरुत नहीं है लोग सेहत मर लोगों से इंप्रेस होते हैं अगर एक्टिव पूरी तरह है ब्लड पूरा है फुर्ती पूरी है तो इलाज मत करिए अगर फिर भी कुछ लोग ऐसे होंगे जिने इलाज की दरुत होत यह आदा गिराम रोजाना अगर गरीब है तो पानी में मिलाकर रोजाना पी लिया करें दूद्व मिलाकर पी लिया करें रईस है तो नारियल पानी में मिलाकर पी लिया करें यह बहुत अच्छा है ग्रोथ के लिए जिस्मानी ग्रोथ और लंबाई के लिए बालों के तो एज आपकी बहुत कम है, आप पिट हो सकते हैं, बहुत अच्छी आपकी सेहत हो सकती है, ये नुसके अपना लिजेगा, उमीद करेंगे कि नोट डाउन आपने कर लिया होगा, हर एक उस बात को जो यहाँ पे हकीम सहब आपको बता रही है, दर्शको लाइफ कारकरम चल रहा है, अगर आप लोग भी सेहत से जुड़ी कोई भी बात जानना चाहते हैं, उसके जानना चाहते हैं, युनानी आयरवेद, अगर आप लोग ट्रीटमेंट जानना चाहते हैं, तो आप लोगों को करना क्या है, इन नंबर्स पर कॉल करना है, जो आपके सामने लगतार लिखाय जा रही हैं अगर बात की जाती है दर्श को अतिया हर्प्स की तो अतिया हर्प्स एक ब्रांडट कंपनी है 500 से भी जादा प्रंचाइजी इसकी देश भर में हैं जिसके पाउंटर प्रमोर्टर रिसर्चर है हकीम सुलेमान खान सहाब हकीम साब जैसे के कॉलर हमारे साथ जुड़ी थी जिनके घुटने बदलवाने की नौबत तो आ गई थी लेकिन तब भी दर्द है व्यक्ति क्या करता है ऑपरेशन तब कराता है जब उसको लगता है कि अब ऑपरेशन कराने के बाद उसको आराम पढ़ जाएगा लेकिन हम देखते कुछ उलठी है परिषानी हमारी कम नहीं होती है और ज़्यादा बढ़ जाती है क्या ऑपरेशन कराय बिना भी हम ठीक हो सकते हैं। दिए ऑपरेशन बगार कराय ही हम ठीक रह सकते हैं जी मैंने अभी तक कोई ऐसा मरीज नहीं देखा जिसने ऑपरेशन कराया हो और वो खुश हो और ऑपरेशन के बाद भी दवाईयां ही खानी पड़ती हैं होता यह है कि ऑपरेशन जब तक नहीं होता जब तक तो हमारे घु मोड़ कर बैठ नहीं सकते अच्छा जमीन में भी नहीं बैठ सकते कुर्सी चाहिए हर जगह पर कुर्सी चाहिए जहां कुर्सी नहीं है वहाँ बैठी नहीं सकते और मैंने ऐसा कोई मरीज नहीं देखा जो ऑपरेशन कराकर पायदे में रहा हो बरहल वो अलो की मर्जी है लेकिन आप गुटने बदलवाने से पहले एक बार यूनानी का इलाज ज़रूर कोशिश किया करें क्या पता आपको जिंदगी में आसानी हो जाए बलकुल इसी के साथ कुछ और कॉलर जुड़ गए हैं बात कर लेते हैं दिल्ली से हैं पिंकी हमारे साथ स्वागत है पिंकी लेकिन नाक की हड़ी कभी नहीं बढ़ती है यह मेरा अनुभाव है होता क्या है कि हमें अलर्जी होती है कभी नाक बंद हो जाती है कभी सांस मुश्किल हो जाती है तो हमारे नाक के अंदर जो सिस्टम है उसमें गुदूद है ग्लैंट्स है जो सर्दी या अलर्जी होने पर फूल जाते हैं जिससे हमें परिशानी होती है तो अगर आप अप हर किसी को जरूरत है और जिसको ये पाबलम है ऐलर्जी की वो कभी बड़ी तकलीफ में भी आ सकता है तो इस ऐलर्जी का इलाज करने के लिए पांच-छे महीने चाहिए घरे लुन उसका भी बताता हूं दावा भी बताता हूं अगर आप ये कर ले उसके बाद ही सोचें कि आ आपको आपरेशन कराना है वैसे आपरेशन के बाद भी परिशानी जाती नहीं है ये मेरा तजर्बा है दवा के तोर पर आप घरे लुन उसके के तोर पर आप देखिए लीजे अलसी उन्नाब और सपिस्तान सौ सो गिराम खरीदे और इसमें तीस गिराम पीपलें जो हमार लंबा इलाज करें और इसके लिए इम्मिनिटी की एक दवा भी है बलके मैं कहता हूं इस वक्त वो सब को इस्तेमाल करनी चाहिए जो भी हमारे भारतवासी है ताके हमें एक इम्मिनिटी की खुराक की हर किसी को जरूरत दे और ऐलर्जी वालों खास तर पर चाहे एक पर आपको आइए बात करते हैं अगले कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका जी नाम बताएए जी तीवारी जी सवाल आपका कॉला आपकाज कर एक आपका इव्यों होलगिatives कि भी आपका शाला के अबड़ा स्वार खूजाता ह्ए जीन क्कार साथक र Keith G tv 54 पर जाता है कि कभी और आथ को हैस्पार वह हर कामन तो दर्द भी होता है दर्द भी होता है और स्कुर्ज गोजन होता निपनी में हो जाता है उनकी एज बता दीजे उनके उमार तो सार अभियान्टों की 25 या यादवन 40 कर होगा अब ठीके ठीके इसका अच्छा इलाज करिए और अच्छा इलाज यह है कि उनको अलसी ले लिजे 500 ग्राम पांच्छो ग्राम अलसी खरीद कर भून लें आधा भूनें पूरी तरह नहीं और पौडर बना लें और गौन सियाह एक है सियाह गौन इसको अलग से पौडर बनाएं और एक चमच अलसी पौडर और एक या दो चुटकी इसमें गौन सियाह की मिलाके रोजाना एक बार या दो बार खाने के पश्चात पानी से या बगए चरबी के दूर से और वो अगर सेठानी है तो अगरा से नेक्स्ट कॉलर हैं जेपी शर्मा जी हमारे साथ स्वागत हैं आपका कि मैं अगरा से बुद्धा हूं मेरी उम्री कि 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 अधिक है आपका सवाल मैं मुझे थ्रे में रिजी हुआ था बोजार पंद्र अधी हो गया काभी कुछ काभी कुछ यहां देपो ठीक हूं मखलप करता हूं अपना सारा कान करता हूं भूटने भी आता हूं अब इस वी हैं पाहब दाउं के अब मुझे एक और नई प्रॉबम जनेक हो गई है वो है कि बहुत ही आने में स्प्रारम में मोद तखली होती है और फिर उसके आप आपके दौनों मर्ज के लिए एक दवा और एक बात याद रखें है वकील साब के जिसको भी ये बात भूलना नहीं आप जिसको भी ब्रैन का फालिज, एमरेज, लकवा जो भी कहते हैं तरह तरह के नाम है होता है उसको बार बार होता है तो ये नस्खा आपकी ये help करेगा कि दोबारा नहीं होने देगा ये और पिट तो बीमारी की जड़ है तो एक नस्खा जो इन दोनों बनकर तीन चार काम करता है ये वो है जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का असली वाले मुश्किन से मिलता है तीन चम्मच रात को पानी में डालके और पी लिया करिए चोटे चाय के चम्मच ये आपका कॉलिस्टरॉल जिसकी वज़े से ब्रैन हैम्रेज फालिज लकवा परनाईसी जो भी कहते हैं ये दुवारा नहीं होने देता और अगर बड़ी उमर वाले इसको लिया करें तो ये इस से निजात मिल सकती ये होता है कालिस्टरॉल फून में ज्यादा मिलने की वज़े से जब हमारे दिमाग की किसी नर्व से गुजरता है तो हमें फालिज लकवा ब्रैन हम्रेज वगरा होता है पिर जब हमारा खून में चल्बी ज्यादा होती तो हमारे दिल का रोग भी होता है ब्रेड प्रिशर का नेक्स्ट कॉलर है भटेंडा से हमारे साथ कंचन जी स्वागत है आपका नमस्कार मैं जी नमस्कार मैं मेरे ना बैक शोल्डर में पेल है कब से एच क्या है आपकी 40 यह ठीक है अच्छा बच्छा एक एक साइज बता हुआ वो दो दो मिनें जरूर करना हो सकता उसी से फायद होजा एक तो उसका भी बताऊंगा जुरूद पढ़े तो वो भी ले सकते हैं लेकिन एक साइज मस्ते हैं और वह यह है एक कान आप अपने कंधे से लगाया करें कंधा कान से नहीं लगाना यह आपको दो मिनट तीन मिनट रोजाना करना ही है एक एक मिनट करके करें एक कुछा रिजल्ट हो सकता है दवा की जरूत नहीं पड़े और दवा बतार भी लेना चाहें तो कैप्सूल टी केर टी फो टाइगर सुबा शाम खाने के बाद लिया करें आपका इमज ठीक होना मुम्किन है तो बिलकुल कंचन जी सबसे पहले तो आप exercise कर लीजेगा अराम तो जरूरत बिलकुल नहीं है आपको युनानी दवा लेने की लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि रिलीफ नहीं मिल पा रहा है तो आपको यहां पे युनानी दवा बता दी जा चुकी है आप उसका लाब उठाईएगा फिर देखेगा आपका रोग जो है वो ठीक हो पारकिंसन की दवा पूछनी थी नहीं अच्छा कितनी उमर का मरीज है मरीज की उमर बता दीजे हूंमरा 78 जो 78 जो कि एक तो यह इलाज है कि आप उन्हें मुंग की डाल से बनी बहीं चीजे खिलाएं मुंग की डाल बुनी जाल काहलवा हुदा virus की जादा कहलाया करें और अगर भी उनको फायदाना और लंबा इलाज है ये कम ऐसका 6-7 महीने दस महीने भी करना पड़ सकता है और वरना फिर यह है कि अलसी भूने जितनी भी आप चाहें भून के रख लें अलसी पाउडर बनाके और अलकी सी भूना ज्यादा नहीं इसका पाउडर एक चमच लें और इसमें एक चुटकी रूजाना गौंसिया मिला हैं गौंसिया एक र इसमें एक चुटकी भर इसका पाउडर मिला के और सुबह को खा लिया करें विरुद पड़े तो शाम को भी खा सकते लेकिन काफी लंबा इलाज होने से आपका ठीक होना मुम्कीन है अगले कॉलर इंदौर से हमारे साथ जुड़े हैं स्वागत है आपका मेरे को पाउ मैंना अलोगी नाओ जी आज़ नाओ हांजी हांजी नाओ ऑफ दर्भे होता पाउस लगा हाच अजनब होता अछष एसंत है आपकी 7 के करीब सीषण करीब एज मैण़त करते थे पहले बहुत ज्यादा हाजी बहुत मेहनत करते थे हाँ मेहनत क्या वो पेले कारागेरी का काम करता था अभी तो मेहनत था काम नहीं है अपका अब देखाविज नहीं करता हूं अब अब नहीं बनता है ठीक है अब कुछ दिन महनत नहीं करना दो चार महीने और खूब उपर वाले से मदद मागें और दिखिए एक चीज आती है गौन सिया काला गौन इसको ले लिजे 100 ग्राम और मेथी 500 ग्राम मेथी आती ने घर में इ साइए इनका मिक्स करके रो मैटेरियल ले ना पिसा पिसा आए कुछ नहीं और एक एक गिराम सुबा दुपर शाम खाने के बाद पानी से बगए चरवी के दूस से या रईस आदमी है तो जूस पे जूस से भी ले सकते है पीजू